Hello friend, welcome to my channel. Friend, aasteen ka design बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो इस तरीके से हमें आस्तीन की लंबाई नाप लेनी है। तो फ्रेंड, हमारी आस्तीन की लंबाई तेरह इंच है। अब फ्रेंड, हमें बाकरम लेना है। बाकरम की इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड, हमारी कटिंग की लंबाई और चौड़ाई कितनी है इस तरीके से हम नाप लेंगे। अब हम अंदर की साइड की लंबाई और चौड़ाई नाप लेते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड, हमने अंदर की साइड की लंबाई और चौड़ाई नाप ली है। अब हमें क्या करना है, इसे इस तरीके से किनारे की साइड से फोल्ड कर लेना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम चारों तरफ में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी चारों तरफ में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम कपड़े को यहाँ से घुमा लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब आस्तीन के कपड़े पे हम बाकरम को इस तरीके से लगाएंगे। यहाँ बाकरम के नीचे की साइड में एक बराबर में लगाएंगे और जिस शेप में हमारी बाकरम की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में हम सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको एक बराबर में सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अब यहाँ से हम कपड़े को इस तरीके से घुमा लेंगे और नीचे की तरफ में हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से सिलाई करने के बाद अब अंदर की साइड के कपड़े की हमें कटिंग करनी है। तो इस तरीके से हम अंदर के साइड के कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब हम दूसरे साइड से कटिंग कर लेते हैं। इस तरीके से आप अंदर की साइड के कपड़े का एक बराबर में कटिंग कर लें। अब यहाँ से हम कट कर लेते हैं। इस तरीके से कटिंग करने के बाद कोने की साइड में इस तरीके से हम छोटे-छोटे कट दे देंगे, जिससे हमारा बाकरम अच्छे से फोल्ड हो जाए। इस तरीके से छोटे कट देने के बाद अब हम बाकरम को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करके आपको इसके ऊपर सीधी सिलाई चलानी है। तो सिलाई थोड़ी कपड़े के एकदम किनारे में ना चलाएं, थोड़ी दूर पे चलाएं। तो इस तरीके से हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे कपड़े को एक बराबर में फोल्ड करके। अब हम कपड़े को यहाँ से इस तरीके से घुमा लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब फ्रेंड, हम डोरी लेंगे। तो अगर आपको डोरी बनानी नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। तो फ्रेंड, डोरी की कटिंग करने के लिए पाँच इंच की लंबाई नापकर हम यहाँ से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमें ऐसी ढेर सारी डोरी की कटिंग करनी है। हमें दो कलर की डोरी की कटिंग करनी है, तो हम दो कलर की डोरी की कटिंग करेंगे फ्रेंड। तो इस तरीके से एक साइज में फ्रेंड हम कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने दो कलर की डोरी में कटिंग कर ली है। अब हम डोरी को कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करना है। अब दूसरे डोरी को लेंगे, इसे यहाँ पे इस तरीके से अंदर की तरफ डालें, फिर पीछे की साइड से इस तरीके से डालें।
अब जो हमारा पीछे के साइड का डोरी है उसे आगे की तरफ इस तरीके से मोड़ के डालें। अब डोरी को इस तरीके से टाइटली खींचें, जिससे आपका डिज़ाइन परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड, इसी तरीके से हमें ढेर सारी डोरी बना लेनी है। तो फ्रेंड, हमने ऐसी ढेर सारी डोरी वाली डिज़ाइन बना ली है। अब एक लंबा सा कागज़ लेंगे हम। डिज़ाइन को हम यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे। यहाँ पे डिज़ाइन को हम इस तरीके से एक बराबर में लगाकर इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। अब दूसरे डिज़ाइन को हम इसमें ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पे हम दूसरे डिज़ाइन को ले लेते हैं और पहले वाले डिज़ाइन में इस तरीके से हम ज्वाइंट करेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी ज्वाइंट करना है फ्रेंड डिज़ाइन को। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड, इसी तरीके से आपको एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को ज्वाइंट करते जाना है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब दूसरे साइड में भी बिल्कुल इसी तरीके से एक बराबर में हम सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है उसे इस तरीके से डिज़ाइन के ऊपर लगाना है हमें। तो यहाँ पे हम इस तरीके से डिज़ाइन के ऊपर आस्तीन के कपड़े को लगा देंगे। इस तरीके से लगाने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो फ्रेंड, जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है उसी शेप में हम इस तरीके से सिलाई चला देंगे। तो फ्रेंड, आपका सिलाई एकदम एक बराबर चलना चाहिए। तो इस तरीके से कपड़े को एक बराबर में पकड़ के इसके ऊपर सिलाई चलाएं। अब हम कपड़े को इस तरफ घुमा लेंगे। अब यहाँ से ऊपर के साइड में हम सिलाई चला लेते हैं। अब कपड़े को यहाँ से घुमा लेंगे हम नीचे की तरफ। तो फ्रेंड, इस तरीके से सिलाई चलाने के बाद आस्तीन के कपड़े को उल्टा कर दें और डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लें। इसे इस तरीके से नीचे की साइड में लगाकर हम सीधी सिलाई चला लेंगे। तो एक बराबर में आपको इस तरीके से सीधी सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड, इस तरीके से सीधी सिलाई चलाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट कर देंगे हम। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद आस्तीन के कपड़े को हम सीधा कर लेंगे। अब हमें यहाँ से इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सीधी सिलाई चलानी है एक बराबर में। तो कपड़े को एक बराबर में इस तरीके से फोल्ड करें और सिलाई करते समय कपड़े को टाइटली फ्रेंड खींचे, जिससे आपके डिज़ाइन में अच्छा फिनिशिंग आएगा और जिससे आपका डिज़ाइन और भी सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से पीछे की साइड से हमें टाइटली खींचना है कपड़े को, एक बराबर में टाइटली खींचे कपड़े को इस तरीके से।
तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागा को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड अब दूसरे कलर का डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे हमें नीचे के साइड में इस तरीके से लगाना है। इस तरीके से लगाने के बाद हम इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेंगे। तो एक बराबर में इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके नीचे के साइड में यहाँ पे लगा लें और इसके ऊपर इस तरीके से सीधी सिलाई चला लें। तो फ्रेंड इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। तो बिल्कुल यही स्टेप फॉलो करें फ्रेंड इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम यहाँ से कट कर लेंगे, इस तरीके से कट कर लें। तो फ्रेंड इस डिज़ाइन को बनाने के बाद अब हम क्या करेंगे, चौकोर शेप में एक कपड़ा लेंगे छोटा सा, इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। नीचे के साइड में हमें इस तरीके से सिलाई चला लेनी है। नीचे के साइड में इस तरीके से सिलाई चलाने के बाद फ्रेंड अब हम डोरी लेंगे। तो छोटा सा कटा हुआ डोरी इस तरीके से आपको लेना है और यहाँ पे हम इस तरीके से डिजाइन में लगाकर इसके ऊपर सिलाई चला देंगे। तो फ्रेंड हमें क्या करना है, ऐसी ढेर सारी डिजाइन बना लेनी है जो कि हमने बना लिया है। अब आस्तीन के नीचे के साइड में इस तरीके से आपको लगा देना है डिजाइन को, इस तरीके से नीचे के साइड में आपको एक के नीचे एक सारे डिजाइन को लगाते जाना है और इसके ऊपर एक बराबर में आपको सीधी सिलाई चलानी है फ्रेंड। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड हमारा aasteen ka design कंप्लीट हो चला। Thanks for watching my video.